नमस्कार वर्स 2021 का बजेट और साधारन परिस्तितियों के बीच पेश किया गया है इसमें इथार्त का एसास भी और विकास का विश्वास भी है कोरोना ने दुनिया में जो प्रभाव पैदा किया उसने पूरी मानुजाती को हिला कर रख दिया है इन परिस्तितियों के बीच आज का बजेट भारत के आत्मविश्वास को उजागर करने वाला है और साथ ही दुनिया में एक नया आत्मविश्वास भरने वाला है आज के बजेट में आत्मन निर्भरता का विजन भी है और हर नागरिक हर वर्ग का समावेश भी है हम इस बजेट में जिन सिध्धान्तों को लेकर चले हैं वो हैं ग्रोथ के लिए नए आउसरों नई संभावनाओं का विस्तार करना युवाओं के लिए नए आउसरों का निर्माण करना मानव संभावन को एक नया आयाम देना इंफास्ट्रक्चर निर्माण के लिए नए ने खेत्रों को विख्षित करना आधुनिक ताकी तरफ आगे बरना नए सुधार लाना साथियों नियमों और प्रक्रियाओं का सरल बनाकर आम लोगों के जीवन में इज अब लिविंग को बढ़ाने पर इस बजेट में जोर दिया गया है यह बजेट इंडिविजियल्स, इन्वेस्टर्स, इंडिस्ट्री और साथ ही इंफास्ट्रक्टर सेक्टर में बहुत सकारात्मक बढ़ाव लाएगा मैं इसके लिए देश की वित्तमत्री निर्बला जी को और उनके साथी मंत्री अनुराग जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों ऐसे बजेट देखने को कमी मिलते हैं जिसमें शुरू के एक दो घंटों में ही इतने सकारात्मक रिस्पॉंस आएगे कोरोना के चलते कई एक्सपर्स ये मानकर चल रहे थे सरकार आम नागरिकों पर बोज बढ़ाएगी लेकिन फिस्कल सस्टेनिबिलिटी के प्रती अपने दाईतों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने बजेट साइज बढ़ाने पर जोर दिया हमारी सरकार ने निरंतर प्रयास किया है कि बजेट ट्रांस्परेंट होना चाहिए मुझे खुशी है कि आज अन्यक विद्वानों ने इस बजेट की ट्रांस्परेंटी की सरहरा की है सातियों भारत करोना की लड़ाई में रियक्टिव होने के स्थान पर हमेशा ही प्रोयक्टिव रहा है चाहे वो कोरोना के काल में किये गए रिफॉर्म्स हो या फिर आत्म निर भर भारत का संकल्ब इसी प्रोयक्टिवनेश को बढ़ाते हुए आज के बजेट में भी रियक्टिव का नामों निशान नहीं है साथ ही हम एक्टिव पर स्ट्रेटेस को पर भी अटके नहीं है और हमने इस बजेट में भी प्रोयक्टिव बजेट दे करके देश के सामने प्रोयक्टिव होने का संदेश दिया है यह बजेट उन सेक्टर्स पर विशेश रुप से केंद्रित है जिन से वेल्थ और वेल्नेस दोनों ही तेज गती से बढ़ेंगे जान भी जहान भी इसमें MSME और इन्फा सेक्टर पर विशेश रुप से जोर दिया गया है इसी तरह यह बजेट जिस तरह से हेल्थ केर पर केंद्रित है वो भी अभुद्पुर्व है यह बजेट देज के हर ख्षेत्र में विकास यानि All-Round Development की बात करता रहता है खास तोर पर मुझे खुशी है कि इस बजेट में दक्षिन के हमारे राज्य, पुर्वोत्तर के हमारे राज्य और उत्तर में ले लदाग जैसे ख्षित्रों में विकास पर विशेद ध्यान दिया है यह बजेट भारत के कोस्टल स्टेट्स जैसे तमिल नाडू, केरल, पस्चिम मंगाल इनको एक बिजनेस पावर हाउस बनाने की दिशा में एक बड़ा कदमड़ है नौर्टिस के राज्य जैसे असम के अन एक्स्प्लोर्ट पोटेंशल को टैप करने में बजेट बहुत बड़ी मदद करेगा इस बजेट में जिस तरह से रिसर्ट एन इनोवेशन एकोसिस्टिम पर बल दी गया है जो प्रावधान किये गए हैं उनसे हमारे युवाओं को ताकत मिलेगी भारत उजवल भविश के लिए बहुत ठोस कदम रखेगा साथियों देश के सामान्य मारवी का महिलाओं का जिवन आसान बनाने के लिए उनके स्वास्त स्वच्षता पोर्षण शुद्द जल और अवसरों की समानता इस पर इस बजेट में विशेश बल दिया गया है बजेट में इन्फास्टेक्टर पर खर्चवें अभूत पुर्व बृद्धी के साथ साथ कई व्यवस्तागत सुधार किये गए हैं जिसका बहुत बड़ा फाइदा देश में ग्रोफ और जॉप क्रियेशन रोजगार के लिए बहुत लाब होगा देश में एग्रिकल्चर सेक्टर को मजबूती देने के लिए किसानों की आई बढ़ाने के लिए इस बड़ेट में बहुत जोर दिया गया है कई प्रावधान किये गये हैं एग्रिकल्चर सेक्टर में किसानों को और आसानी से और ज़्यादा रण मिल सकेगा देश की मंडियों को यानि एपीमसी को और मजबूत करने के लिए ससक्त करने के लिए एग्रिकल्चर इंफार्सेक्टर फंड से मदद का प्रावधान किया गया है यह सब दिन नहीं यह दिखाते हैं कि इस बज़ेट के दिल में गाउ है हमारे किसान है MSME सेक्टर को गती देने के लिए रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए इस बार MSME सेक्टर का बज़ेट भी पिछले साल की तुलना में दो गुना से जादा कर दिया गया है साथियों यह बज़ेट आत्मंदिर भरता के उस रास्ते को लेकर आगे बढ़ा है जिसमें देश के हर नागरी की प्रगती शामील है यह बज़ेट इस दशक की शुरुवात की एक मजबूत नीव रखने वाला बज़ेट है सभी देशवासियों को आत्मंदिर भर भारत के इस महत्वपर बज़ेट के लिए मैं बहुत बहुत शुब कामनाय देता हूँ फिर से एक बार वित्नमंत्री जी और उनकी टीम को बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ धन्यवाद करता हूँ